स्कीट में 80 वसे शामिल हैं जो दिन भर में तक्रीबन 1.5 लाग अफराद को एक से दूसरे मंजिल तक पहुंचाएंगी मुसाफिर अब्दिल्ला चौक से ईदगा तक और ईदगा से अब्दिल्ला चौक तक 25 स्टेशन से होते हुए शहर के एक कोने से दूसरे कोने तक सफर कर सकेंगे इप्तिदाई मरहले में बाइस स्टेशन ऑपरेशन होंगी ये तो थी बस सविस से मुतलिक मालुमाद अब हम आपको बताएंगे टिकेट्स और बस टीचर्स के हवारे से आईए मेरे साथ इस ग्री लाइन बस सविस की खास बात ये भी है कि सीडियों के साथ तक एस्केलेटर भी यहाँ है कि जो सीडियों से नहीं जा सकता वो एस्केलेटर या तो लिफ्ट के जरीए बस स्टेशन के जानेब बढ़ सकता है अब हम आगए ने टिकेट गूर पर हम एक टिकेट खरीदेंगे और आपको भी दिखाएंगे कि आप किस तरह यहाँ से टिकेट ले सकते अएक टिकेट पर मुझे बौर्ड से जाना है एक टिकेट के एक टिकेट के लिए ने आपको बढ़ ले लिया है अपना टिकेट और अब बमें जा रही हूं बस में बैटनेएंगे आए बेरे साथ चानुआ अए मेरे साथ चानुआ इस टिकेट कार्ट के जरीए आप इसको अनलॉक करके आगे बढ़ सकते हैं करके बढ़ सकते हैं करके बढ़ सकते हैं करके फैमिली मेंबर्स आपस में इजीली बैठ सकते हैं और यहां पर कंफिटिबल सीट हैं इस लगजुरी बस में ना सिफ कंफिटिबल सीट बलके साथ-साथ यहां पर आपके पास चार्जिंग पोर्ट सीट के साथ लगे हैं दूसरा चार्जिंग पोर्ट यहां पर है लगवा जिससे आप अपने जो भी ग्याजर साथ हैं वो उसे चार्ज कर सकते हैं इसके ऊपर आप देखेंगे एक स्टॉप बटन है जो आपको जब स्टेशन पर रुपना हो जिस स्टेशन पर उतरना हो आप इस बटन को प्रेस करें और ड्राइवर वहां पर बस रुपेगा इस बस में ना सिब आम लोगों के लिए बलके स्पेशल पीपल जो किसी भी किसिम के डिसिबिलिटी है उन्हें वो इस बस में अगर वो वीलचेर में है तो एंटरंस में ही एक पैनल बनाया गया है जिसमें वो वीलचेर के साथ अंदर आकर इस पोर्शन में इसली वीलचेर के साथ बैठ सकते हैं और वो पेसेंचर जो किसी प्रॉब Ming यह disability की वजह से बैठ नी सकते हैं उनके लिए इस बस में यह बोड लगाया है जिसके जडरिये वो support ले सकते हैं और साथ उपर हैंडल है जिसकी मदद से वो इस बस में safely travel कर सकते हैं इस लग्शुरी बस में दीगर फैसिलिटीज के साथ साथ बस के अंदर नीट और क्लीन इन्वार्मेंट को इंशोर करने के लिए यहां का स्टाफ हर घंटे इस बस की सफाई करते हैं इस बस में दो एलेडीज भी लगे हैं जो एक हेड पर है और एक टेल पर जिसमें आप जैसे स्टेशन आते जाएंगे उन स्टेशन के नाम यहां पर अपेर होंगे इस बस में एक और दिलचस चीज यह है कि डिफर्ट लोकेशन पर छे सीचीटीवी केमराज इंस्टॉल किये गए हैं ताकि जो पैसेंजर इस बस में ट्रेवल कर रहे हैं उनके सेक्योरिटी और सेफटी को इंशोर किया जा सके ताकि इन सीचीटीवी केमराज के जरिए इस बस में कराची वालों को ना तो ठकन होगी और ना पसीने आएगे क्यूंकि इस बस में एर कंडिशन है और साथ साथ जो सीट्स लगे हैं वो बहुत ही कमफिटिबल है अगर आपका सफर बहुत तवील है तो आप सुकून से इस कमफिटिबल चैर्ज में बैठ कर अपना सफर ते कर सकते हैं साथ साथ ये सपोर्ट के लिए हैंडल्स हैं ताके आप मुत्माइन होकर बैठ सकते हैं सो ये दो थी बस जो हैदरी से बोर्ड ओफिस की तरफ जा रही थी अब हम दूसरे बस चलते हैं जो हैदरी से पाइफ सा चौरंगी की तरफ ता रही है लेट्स गो